हेलो गाईशेंट वेलकम टो माई यूटूब चैनल टेक्निकल उत्तर परदेश दोस्तो आज की वीडियो आपके काफी ज़्यादा यूजफूल और काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने टेक्नो स्पार्क 9 के फोन में डिस्प्ले फिंगर्पिंट लोग कैसे लगाएंगे आप अपने फोन को लोग करके डिस्प्ले फिंगर्पिंट के द्वारा अनलोग कर सकते हैं आपके अलावा आपके फोन को यहां पपे प्लेश्टॉर ओपिन करने वादध यहां पे आप लोगों को सर्च करना है टच लोक स्क्रिइ अप्लिकेशन को पहले आप लोग ध्यान से देख लीजिए कंद मcióकर आप से जादा लोग डॉठों के option पर click करने के बाद यहाँ पर आप लोग देखेंगे कुछ इस तरीके से आपको interface देखने को मिल जाता है यहाँ आप देख सकते हैं काफी ज्यादा जो है यहाँ पर application है touchlock screen को आप लोग यहाँ से permission देदेंगे इसके बाद बैक आएंगे फिर से wallpaper पर click करेंगे फिर से आप आपको permission देने होगी यहाँ पर touchlock इसके नीचे देख सकते हैं allow कर देंगे यहाँ पर आपको बहुत से wallpaper देखने को मिल जाते हैं दोस्तों आपको wallpaper देखके tension नहीं लेना है मैं आपको wallpaper डाउनलोड करना नहीं बता रहा हूँ दिस्पले fingerprint lock लगाना बता रहा हूँ जो कि आपके सामने lock लगा के unlock करके सब कुछ live proof दिखाऊँगा इसलिए आप लोग video के end तक बने रहिए सबसे पहले आपके phone में जो भी wallpaper दिख रहा है किसी एक wallpaper पर click करेंगे click करने वाद इस पूरे display में किसी भी एक अस्थान पर आपको चार बार click करना है यहां आप देख सकते हैं मैं चार बार click करता हूँ इसके बाद दुबार उसी password को आप लोग यहां पर डालेंगे confirm हो जाएगा इसके बाद select your question को option है इस पर click करेंगे click करने बाद यहां पर कोई भी security question आप लोग select करेंगे इसके बाद इसका security answer जो भी आप दे दीजिए 1,2,3,4,A,B,C,D कुछ भी लिख दीजिए आपको attention नहीं लेना है इसके बाद आपको submit के button पर click कर देना है submit के button पर click करने के बाद फाइनली कुछ ऐसा interface देखने को मिल जाता है अब यहां पर आप लोगों को क्या करना है बहुत से theme दिखाए देंगे किसी भी एक theme पर click करना जो भी style आपको अच्छी लग रही हो उस पर आप click करेंगे yes को option दिखाए देगा आपको yes के option पर click कर देना है yes के option पर click करते हैं आपको यहां पर ऐसा interface देखने को मिलेगा अब इस application के अंदर आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है इस application को finally cut कर देजिए और अपने phone को आप लोग कर देजिए लोग करने बाद आप अपने phone को जब unlock करेंगे ति यहां पर हमने swipe to open वाला lock लगाया है यहां आप देख सकते हैं swipe करके आप अपने phone को unlock कर सकते हैं लेकिन जब हम यहां पर swipe करते हमारा phone unlock नहीं होता है बलकि display fingerprint मांगता है कोई भी कहीं भी कितना भी बार touch करेंगे आपका phone unlock नहीं होगा जहां पर आपने चार बार क्लिक किया था लगातार सिर्फ दो बार क्लिक करेंगे तुरंत आपका phone unlock हो जाएगा और दोस्तों यह trick सिर्फ आपको पता रहेगी इसलिए आप अपने phone को सिर्फ unlock कर पाएंगे और कोई भी आपके phone को unlock नहीं कर सकता है इसकी 100% गरांटी है अगर आपको वीडियो important लगिद वीडियो को like और channel को subscribe जरूर करें